जाले नगरपाली का परिशद सहाबाद हर्दोई की तरफ से समस्त नगरवासियों को दिपावली भाईदूजवा डाला छट की हार्दिक सुपकामनाए नमस्कार मैं हूँ अर्बिंद कुमार सिंग और आप इस वक्त देख रहे हैं आई भी इंडिया नूज खबर हम बेटकर नगर जिले के अलापूर छेतर से हैं जहां पर आपको बता दें कि सुजावलपूर जहांगीर गंज में विक्रमा तरिपाठी समारक बाल का हिंटर कालेज में संगीत मैं सिराम कथा की अमरित बरसा हो रही है बते जारा है कि इस मौके पर भक्तों का जहन सलाव उम्रा हुआ है हर बरस की भात इस बरस भी पच्चिस दिवसिय विसाल रुद्र महायग और संगीत मैं सिराम कथा कालजन किया गया है कथावाज का विख्यात सुस्री अनपूर्णा जी अपनी मुखार बिन से भक्तों को संगीत मैं सिराम कथा का भरपूर रस्पान करा रही है बगवान सिराम के जियों लिलाका कर रही है ची तरह से संदर्वन समाज में बगवान सिराम का संदिश दे रही है और साथी लोगों को जागरू कर रही है इस मौके पर रसी राम कथा सुनने के लिए लगभग हजारों के संख्या में प्रतिदीन लोग आ रहे हैं और अमबिटकर नगर जीले कही नहीं बलकि आसपास के जनपत जेवी यहां पर भक्तों का जनसलाप का लाइनी लगी हुई है विसाल मारूदर महायोगी और संगीत मैसी राम कथा में लोग पहुंच रहे हैं और भरपूर इस कथायक का लुप उठा रहे हैं इस कारकरम के आयोजग प्रवंचल के माने जाने सुख्षा जगत की विख्यात हस्ती उचकोड के विद्यान और प्रोफेसर एम समाज सेवी सिरी बजरंग तिरपाटी हैं ये पच्चीस द्यूसरी विशार रुद्र महायोग और संगीत मैसी राम कथा कायोजण सेवी बजरंग तिरपाटी हैं अपनी माता के पुणतिती फराज़ित कर रहे हैं ये लोग समर पित कारकरम इस प्रकार की जगका जिन मारस के जीवन पर खोब परभाव हो रहा है पुड़े छेतर में ही नहीं बलकि आसपास के जनपद में इस संगीत मैसी राम कथा और विशार उद्र महाय का चर्चा का बिशे बना हुआ है इस कता के रस्पान से भक्तों के चेहरे पर खुसियां ही दिखाई दे रही है काओं के साथ साथ दूर के तमाम लोग भी इस कारकरम के प्रतिकता आयोज़क प्रवांचल के माने जाने भी ख्यात समाजशी बजरिंगती पाठी का आभार जता रहे है जो रस्पान का कराने के लिए यहमती से पधावी पर त करना दूर जी अपने मप्यार के लुग औरी है और ते माने जाने माने जाने जाने यह क्रोपाठ ऐक पांदामर्शी स्ट्रेशन क में यह कारकरम करा रहा है प्रफेसर रह चुके हैं आपको क्या लगता है कि इस प्रकार के यग्यका जर्मानस के जीवन पर क्या प्रभाव होगा प्रभाव पड़ता है अब एक्तम सत्प्रिस्ट तो नहीं हम कह सकते लेकिन कुछ न्यकुछ तो पुर्व पूरे जितने भी स्रोता गणाते हैं उनके उपर पड़ता है और इसका यह अवहन भी करते हैं उसको फालो भी करते हैं और काफी यहां के लोगों में सत्भावना ब